हालेलुया प्रभु का धन्यवास, सबाव देश्यक अध्याय दो मैंने अपने मन से कहा, चल, मैं तुझको आनंद के द्वारा जा चुंगा, इसलिए आनंदित और मगन हो, प्रन तू देखो, यह भी व्यर्थ है मैंने हसी के विशे में कहा, यह तो बावलापन है, और आनंद के विशे में उससे क्या प्राप्त होता है मैंने मन में सोचा, कि किस प्रकार से मेरी वुद्धी बनी रहे, और मैं अपने प्राण को दाकमदू पीने से क्यों कर बहलाऊं और क्यों कर मुर्टता को थामे रहूं, जब तक मालूम ने करूं, कि वह है अच्छा काम, कौन सा है, जिसे मनुष्य जीवन भर करता रहे मैंने बड़े-बड़े काम किये, मैंने अपने लिए घर बनवा लिए, और अपने लिए दाक की बारियां लगवाई मैंने अपने लिए बारियां और बाग लगवा लिए, और उन में भाति-भाति के पलदाई व्रक्ष लगाए मैंने अपने लिए कुंड खुद्वा लिए, कि उन से वह वन सीचा जाए, जिसमें पोधे लगाए जाते थे मैंने दास और दासियां मोल ली, और मेरे घर में दास भी उत्पन हुए और जितने मुझ से पहले येरुश्लेम में थे, उन से कहीं अधिक गाएं, बैल और भेड बक्रियों का मैं स्वामी था मैंने चांदी और सोना और राजाओं का, राजाओं और प्रांतों के बहुमुल्य प्रदार्तों का भी संग्रह किया मैंने अपने लिए गेवईयों और गाने वालियों को रखा और बहुत सी कामीनियां भी जिन से मनुश्य सुख पाते हैं अपनी करली इस प्रकार मैं अपने से पहले के सब येरुश्यलेम वासियों अधिक महान और धनांडे हो गया तो भी मेरी बुद्धी ठिकाने रही और जितनी वस्तू के देखने की मैंने लालसा की उन सबों को देखने से मैं ने रुका मैंने अपना मन किसी प्रकार का आनंद भोगने से न रोका क्योंकि मेरा मन मेरे सब परिक्षम के कारण आनंदित हुआ और मेरे सब परिक्षम से मुझे यही भाग मिला तब मैंने फिर से अपने हातों के सब कामों को और अपने सब परिक्षम को देखा तो क्या देखा कि सब कुछ व्यायर्थ और वायू को पकड़ना है और संसार में कोई लाब नहीं फिर मैंने अपने मन को फेरा कि बुद्धी और बावलेपन और मुर्कता के कारयों को देखूं क्योंकि जो मनुष्य राजा के पीछे आएगा वह क्या करेगा केवल वही जो होता चलाया है तब मैंने देखा कि उजियाला अंधिहारे से जितना उत्तम है उतना बुद्धी भी मुर्कता से उत्तम है जो बुद्धीमान है उसके सिर में आखे रहती हैं प्रन्तु मुर्क अंधिहारे में चलता है तो भी मैंने जान लिया कि दोनों की दशा एक सी होती है तब मैंने मन में कहा जैसी मुर्ख की दशा होगी वैसी ही मेरी भी होगी फिर मैं क्यों अधिक बार अधिक बुद्धिमान हुआ और मैंने मन में कहा यह भी वियर्थ ही है क्योंकि न तो बुद्धिमान का और न मुर्ख का स्मरण सरवदा बना रहेगा परन्तु भाविश्य में सब कुछ बिसर जाएगा बुद्धिमान क्यों कर मुर्ख के समान मरता है इसलिए मैंने अपने जीवन से घणा की क्योंकि जो काम संसार में किया जाता है मुझे बुरा मालूम हुआ क्योंकि सब कुछ वियर्थ और वाईयों को पकड़ना है मैंने अपने सारे परिक्षम के परतिफल से जिसे मैंने धर्ती पर किया था घिना की क्योंकि अवश्य है कि मैं उसका फल उस मनुश्य के लिए छोड़ जाओं जो मेरे बाद आएगा यहे कौन जानता है कि वह मनुश्य बुद्धिमान होगा वा मुर्क तो भी धर्ती पर जितना परिक्षम मैंने किया और उसके लिए बुद्धी प्रियोक की उस सब का वही अधिकारी होगा यहे भी व्यार्थ ही है तब मैंने अपने मन में उस सारे परिक्षम के विश्य जो मैंने धर्ती पर किया था निराश हुआ क्योंकि ऐसा मनुष्य भी है जिसका कारे परिक्षम और बुद्धी और ज्ञान से होता है और सफल भी होता है तो भी उसको ऐसे मनुष्य के लिए छोड़ जाना पड़ता है जिसने उसमें कुछ भी परिक्षम न किया हो यह भी व्यार्थ और बहुत ही बुरा है मनुष्य जो धर्ती पर मन लगा लगा कर परिक्षम करता है उससे उसको क्या लाब होता है उसके सब दिन तो दुखों से भरे रहते हैं और उसका काम खेद के साथ होता है रात को भी उसका मन चैन नहीं पाता यह भी व्यार्थ ही है मनुष्य के लिए खाने पीने और परिक्षम करते हुए अपने जीव को सुखी रखने के सिवाए और कुछ भी अच्छा नहीं मैंने देखा कि यह भी परमेश्य की ओर से मिलता है क्योंकि खाने पीने और सुख भोगने में मुझसे अधिक स्मर्थ कौन है जो मनुष्य परमेश्य की द्रिष्टी में अच्छा है उसको वह बुद्धी और ज्ञान और आनंद देता है प्रन्तु पापी को वह दुख भरा काम ही देता है कि वह उसका देने के लिए संचे करके धेर लगाए जो परमेश्य की द्रिष्टी में अच्छा हो यह भी व्यार्थ और वायो को पकड़ना है आमेन प्रभु इस वचन के द्वारा आशिश्ते